हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। इस वीडियो में बात करेंगे CS Executive के पेपर नंबर फोर के बारे में, CAFM के बारे में कंप्लीट डिटेल। अब जो हमारे पास रिमेनिंग टाइम बचा है, तकरीबन साढ़े तीन चार महीने जो बचे हैं, इन चार महीने में अप्रॉक्सीमेट किस तरीके से आपको तैयारी करनी है, रिवीजन करनी है, कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं, किन चैप्टर पर फोकस करना है। अब अभी तक आपको दिसंबर 23 और जून 24 के क्वेश्चन पेपर्स को देखकर आइडिया हो ही गया होगा कि किस तरीके का पैटर्न आना है। हंड्रेड परसेंट कंप्लीट प्रैक्टिकल आने हैं, ठीक है। तो कंप्लीट डिस्कशन करेंगे इस छोटी सी वीडियो में। जो बच्चे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और CAFM की क्लासेस बारे करना चाहते हैं तो सिर्फ टू फोर नाइन नाइन में दिसंबर ट्वेंटी फोर की वैलिडिटी के लिए आपको बहुत ही ज़बरदस्त हाई क्वालिटी वीडियो लेक्चर मिलने जा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त कंटेंट के साथ। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और कंप्लीट ग्रुप अगर बाय करना चाहते हैं वो भी बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है दिसंबर ट्वेंटी फोर की वैलिडिटी के लिए, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं CAFM के। जैसे कि आपको पता है हमारे दो यूनिट हैं। पहला यूनिट हमारा कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का सिक्सटी मार्क्स का, एफ एम फोर्टी मार्क्स का। उसके बाद अगर हम बात करें, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको तैयारी करनी है। जो चैप्टर्स हैं हमारे को, उनको थोड़ा सा इस तरीके से आपको डिवाइड करके चलना है। खास करके कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की पहले बात करते हैं। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के जो पूरा सिलेबस है आपको दिखाई दे गया होगा कि कुल मिला के तीन पार्ट्स में आपको डिवाइड करना है, वेरी इजी, एवरेज और टफ। वेरी इजी में आपके बहुत छोटे छोटे चैप्टर जो दनादन, इसमें कोई किसी तरीके की दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। जैसे कि bonus and right share, ESOS, underwriting, redemption of preference share, buyback और फोरकास्टिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ये वो चैप्टर हैं जो बहुत ईजी, जिसमें तकरीबन जो टेक्निकल पॉइंट्स हैं वो ना के बराबर हैं, ठीक है। ये छः चैप्टर में से तकरीबन मान के चलिए आपको ना ना करते ही आपको पंद्रह नंबर का मिनिमम पेपर यहाँ से देखने को मिल जाएगा। और आपको भी पता है यहाँ पर कोई किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं आने वाली, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली इन किसी भी चैप्टर में। इसलिए सबसे पहला टारगेट हमेशा क्या होना चाहिए, जो सबसे आसान है, जिसमें टेक्निकलिटी ना के बराबर है, ठीक है, जिसमें जो टेक्निकल पॉइंट्स हैं, डिफ़िकल्ट पॉइंट है, इंस्टीट्यूट डाल ही नहीं सकती, ठीक है। उसके बाद अगला टारगेट जो हमारा होना चाहिए सेकंड स्टेप पे, average chapter, ratio, cash flow, share capital, debenture. ये वो चैप्टर हैं जहां पर आपको जैसे कि ratio, cash flow, share capital, इनमें से तीन में से तीन क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। दिसंबर तेईस में देख लीजिए, रेशो कैश फ्लो का छोटा आया हुआ है पाँच पाँच नंबर का, ठीक है, और शेयर कैपिटल का बड़ा क्वेश्चन आया हुआ है तकरीबन दस से बारह नंबर का, बारह नंबर का, ठीक है, तीन नंबर की थ्योरी थी, तो तकरीबन बीस से पच्चीस नंबर का आपको यहाँ पे देखने को मिल गया, ठीक है। और डिबेंचर का भी एक क्वेश्चन छोटा आ जाएगा।
तो मतलब मिनिमम मिनिमम पच्चीस नंबर का पेपर आपको ये चारों चैप्टर में से देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको पता है इतनी एवरेज सी टेक्निकलिटी होती है, ठीक है। और ये सबसे favourite, all time favourite chapter हैं तीनों, कैश फ्लो, रेशो और शेयर कैपिटल, हमेशा हमेशा इंस्टीट्यूट के। तो इनको बहुत अच्छे से करके जाना है, ठीक है। और जैसे कि पिछली बारी पता है आपको फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी थ्री में शेयर कैपिटल आया था, जून में नहीं आया। अब पूरे पूरे चांसेस हैं हंड्रेड परसेंट की शेयर कैपिटल लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। लॉन्ग क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावनाएं रेशो, कैश फ्लो और शेयर कैपिटल में हंड्रेड एंड वन परसेंट है। ज़्यादा कैश फ्लो और शेयर कैपिटल में लॉन्ग क्वेश्चन जो पहला क्वेश्चन आएगा, इन दोनों में से बनने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, ठीक है। जैसे ही मैंने आपको दिसंबर ट्वेंटी थ्री में भी बच्चों को बोला था, जिस तरीके से वैसे ही आया। जून ट्वेंटी फोर में तो एक सौ एक परसेंट प्रेडिक्शन परफेक्ट रही थी, ठीक है, इस बार भी बोल रहा हूँ। और कंसोलिडेशन का हमेशा हमेशा कितने नंबर का क्वेश्चन आता है, लॉन्ग क्वेश्चन आठ से दस नंबर का आता है, तो इस बार भी पूरी पूरी आने की संभावनाएं हैं, ठीक है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पिछली बारी आ गया, अब नहीं आने के चांसेस पूरी पूरी हैं। बट फिर भी इसमें ये मैंने टफ में इसलिए लिया क्योंकि एक्चुअली में ये टफ नहीं है, ये एक्चुअली लेंथी है, क्योंकि है ना कौन जो फॉर्मेट है बहुत बड़ा है, ठीक है। नोट्स जो हैं वो काफ़ी लंबे चौड़े हैं, इसलिए यहाँ पर टफ नहीं है, रट्टा मारना पड़ता है इस चैप्टर में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनी, है ना। तो ये आपका कॉर्पोरेट अकाउंटिंग को इस तरीके से आपको टारगेट लेकर चलना है, ठीक है। उसके बाद एफएम फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी आपको यहाँ पर चैप्टर या तो बहुत ही आसान है या फिर थोड़े से टेक्निकल हैं, जिसमें से अगर मैं बात करूँ पहले बिल्कुल ईजी ईजी वाले, leverage, dividend policy, inventory management, marginal costing actually है तो बहुत हाई लेवल का चैप्टर है, बट हमारे पे एग्जीक्यूटिव लेवल पर बहुत नॉर्मल से क्वेश्चन आते हैं, पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है, तो इसलिए यहाँ पर टेक्निकलिटी होने के चांसेस जीरो हैं। कैपिटल स्ट्रक्चर, कैपिटल स्ट्रक्चर में भी बहुत सिंपल से, और रिसीवेबल मैनेजमेंट, ये छः चैप्टर वो हैं जो बिल्कुल ईजी ईजी जहाँ पर टेक्निकलिटी नहीं होती, तो ये सबसे पहले आपको करने हैं, बहुत ही आसान, बहुत ही ज़बरदस्त। अब एक्चुअली में जो आपने देखा होगा कि एफएम का जो पेपर का पैटर्न है उसमें पहला क्वेश्चन बीस नंबर का ही आ जाता है, ठीक है। जैसे सबसे दिसंबर तेईस में हमारा आ गया था वर्किंग कैपिटल का सिंगल क्वेश्चन आ गया बीस नंबर का, तो पचास परसेंट सिलेबस तो एक ही चैप्टर कवर कर गया। फिर अगली बारी क्या आया, जून चौबीस में कॉस्ट ऑफ कैपिटल का आ गया तकरीबन आई थिंक सो बारह या पंद्रह नंबर का, और रिमेनिंग दस या बारह नंबर का, और एक बीच में कुछ और था, और एक लीवरेज का क्वेश्चन आ गया पाँच नंबर का, ठीक है। अब मतलब पूरे पूरे चांसेस हैं, हमेशा हमेशा वैसे तो इन तीनों में से बनेगा। अब इस बार जो पूरे पूरे चांसेस हैं वो कैपिटल बजटिंग या वर्किंग कैपिटल के वापस आने के बनते हैं। वर्किंग कैपिटल अगर आपको भी पता है दिसंबर तेईस के क्वेश्चन पेपर से पता लग गया होगा कि जो अगर बीस नंबर का आया वर्किंग कैपिटल का, वैसा ही आएगा कि आपको वर्किंग कैपिटल प्लस आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट एस्टिमेटेड प्लस आपको बैलेंस शीट बनाने को बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये ये चीज़ें आपको कैपिटल उसमें वर्किंग कैपिटल में पूछ सकते हैं, ठीक है। कैपिटल बजटिंग तो आपको पता है वेरी लॉन्ग चैप्टर है, ठीक है। तो तकरीबन मान के चलिए ये वाला जो पोर्शन है ना, इसमें से आपको तकरीबन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इन तीन में से ही पेपर कवर हो जाता है, ठीक है। क्योंकि एक क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन अगर बीस नंबर का आ गया तो पचास परसेंट एफ एम तो वही कवर कर गया। उसके बाद कैपिटल बजटिंग में भी छोटे क्वेश्चन अगर इंडिविजुअली आया तो कम से कम एक क्वेश्चन तो छोटा आएगा ही आएगा। फिर वर्क कॉस्ट ऑफ कैपिटल का अगर लॉन्ग नहीं आया तो उसका भी एक छोटा आएगा ही आएगा। तो मतलब क्या हुआ, तकरीबन तीस नंबर का पेपर इन तीनों में से कवर हो ही जाएगा। तीस नहीं तो बीस से पच्चीस तो बिल्कुल मरे मरे बिल्कुल पच्चीस नंबर का तो है ही है हर हालत में, ठीक है। तो इसलिए बहुत बढ़िया तरीके से ये तीनों चैप्टर करने हैं, बहुत अच्छे से। ज़्यादा हाई टेक्निकलिटी आपको पता है सिर्फ कैपिटल बजटिंग में है, अदरवाइज कॉस्ट ऑफ कैपिटल और वर्किंग कैपिटल टेक्निकल नहीं है। एक्चुअली लेंथ ही आप कह सकते हो पर टेक्निकल नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इसको बहुत अच्छे से करना है। और रिवाइज़ करने का तरीका क्या है, चैप्टर वाइज अलग अलग स्ट्रेटजी है। देखिए जैसे कि मान लीजिए ज़्यादातर एफएम आपको पता है फार्मूला और फॉर्मेट ओरिएंटेड है। जैसे कि मान लीजिए लीवरेज है, डिविडेंड पॉलिसी है, इन्वेंट्री है, ये टोटली कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, ये टोटली फार्मूला ओरिएंटेड चैप्टर्स हैं, कैपिटल बजटिंग है, ठीक है। अब मार्जिनल कॉस्टिंग है ये भी। तो यहाँ पर जो एफएम जो है वो मैक्सिमम फार्मूला ओरिएंटेड है प्लस फॉर्मेट ओरिएंटेड है। तो इसको चैप्टर पढ़ने के बाद रेगुलर इंटरवल्स में रिवाइज करते रहिए, है ना, बढ़िया तरीके से रेगुलर इंटरवल में रिवाइज करते रहिए, फॉर्मूले चलते फिरते याद करते रहिए, ठीक है, फॉर्मेट को चलते फिरते रिवाइज करते रहिए। और कम से कम कम से कम बच्चों प्लीज़ एक से दो बार क्वेश्चन पेपर पूरा उठा के अटैम्प्ट करके देखिए पेपर में जाने से पहले, तो रिजल्ट आपका बहुत ज़बरदस्त आएगा, लिख के ले लीजिए, ठीक है ना। क्योंकि इंस्टीट्यूट भी जानती है कि हमारी जो फील्ड है वो एकदम अकाउंट्स की नहीं है, तो अकाउंट्स का पेपर कभी भी डिफ़िकल्ट नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता, ठीक है। एक आधा क्वेश्चन पाँच दस नंबर का इक्का दुक्का क्वेश्चन आप मान लो, अदरवाइज एट्टी परसेंट पेपर ईजी आता है, बिल्कुल ईजी या एवरेज, ठीक है जी, अबव एवरेज, टफ नहीं आएगा, ईजी एवरेज या अबव एवरेज थोड़ा सा आएगा, टफ बिल्कुल नहीं आता, किसी केस में भी नहीं आता। इसलिए थोड़ा सा अच्छे तरीके से पढ़िए, ठीक है, और सही समय पर पढ़िए तो आप बढ़िया से स्कोर कर पाएंगे, ईजिली एग्जामिनेशन स्कोर कर, कर जाएंगे, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जाके क्वेश्चन कीजिए, ठीक है, और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। Thank you. और क्लासेस बाय करना चाहते हैं CAFM की या CS Executive की ग्रुप 1 की, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में और डायरेक्टली लिंक पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं। Thank you बच्चों।